हेलो दोस्तो मैं हंतिका आप सब करती हूं अपने चेलन हंतिका WILLIAM किडिया इस्को कैसे क्या लगाएं क्या क्या प्यायासिट कैसे पानी क्या देखेंगे यह हमारा डे mensen का है देखें कितना सुन्दर कितना है भब कितने बड़े-बड़े पत्तों का साइज है यह देखिए दोस्तों यह देखिए दोस्तों देखिए हमारे पौदे में कितनी अच्छी साइडिंग एक पत्ते पे कितनी अच्छी साइडिंग है डेफन को दोस्तों डम केन के नाम से भी जाना जाता है देखिए दोस्तों यह हमारा डेफन का पौदर ह यह देखिए है तो दोस्तों आज हम बताने वाले हैं कि आप इसे कैसे रिपॉर्ट करें कैसे मिट्टी तयार करें कि दोस्तों यह हमारा पौधा कुछ बड़ा हो गया है इसके पौधे के हिसाब से यह पौट छोटा है क्योंकि इसकी जड़क को फैलने के लिए इस पे स्कम मिन रहा है तो हम इसको इस पौट में सिप करना जाते हैं यह हमारा बारा इंसका पॉट हो कि इसमें क्या दिक्कते आती हैं दोस्तों को ज्यादा पानी देने से हमारे पौधे में इस तरीके की समस्यां आती है इसे पक्ते बर्न होने लगते हैं पक्तों का साइस कम हो जाता है यह देखे लोग्तों अगर आपके भी पौधे में इस तरीके की समस्या आ रही हो तो आप मिटी को जांच लीजिए चेक कर लीजिए कि इसमें क्या दिक्कत है ज्यादा वाटरिंग करने से नीचे पानी श्टोर होता रहता है उससे हमारे पौध की नीचे की जड़े सड़ने लगते हैं तो पत्ते होते हैं पीले ओने लगते हैं जरने लगते हैं और पौधा हमारा खराब होने लगता है तो दोस्तों हम इसको किसी टूल के सहायता से इस पौधे को निकाल लेते हैं बहुत आसानी से निकालेंगे जिससे हमारे पौधे को किसी प्रकार का मुक्सान ना हो ये देखे लोस्तों ये हमारा रे फंका पौदे लेखे लोस्तों ये हमारा रे फंका पौधे देखे दोस्तों ये हमने कटिंग से ग्रो किया था ये देखे आप इसका कटिंग पौर्शन ये हमारा पौधा छे से साथ मैने पुराना है जो हमने इसकी कटिंग लगाई थी ये हमारा मेन पौधा था वो नीचे से गलने लगा था तो हमने इसका उत्री पौर्शन काटके और मिट्टी में कटिंग लगाती थी दोस्तों हमने इसकी छोटे-छोटे तो दोस्तों हम आपको दिखाने जा रहे हैं इसकी मिट्टी किस तरीके से बनाएं दोस्तों यह हम पुरानी मिट्टी को नहीं यूज करेंगे हम अपनी नई मिट्टी फिर से बनेंगे दोस्तों देखिए यह हमारी गार्डन स्वाइड है कि कितनी भुरूरी है इसमें हमने पत्तियों की खाद बनाई है उसको मिलाया हुआ है कि दोस्तों इस पौधे को पहुंछ ज्यादा केव नहीं चाहिए होती है इसको महिने में एक बार गोबर की खाद देते रहिए यह हमारा पौधा अपने आप प्रो करता रहेगा दोस्तों पानी का बहुत ध्यान रखना पड़ता है पानी अगर हम कमने तो भी हमारे पौधे को नुक्सान होता है अगर हम पानी ज्यादा दे दे तब हमारे पौधे की जड़े जलने लगते हैं क्यarte क्या पौधे की लिए बहुत अच्छे होते हैं यह हमारे पौधो के लिए बहुत अच्छे होते हैं है हमारे पौधे की मिट्वर में मिक्सकर ले रहे हैं कि अच्छे से हम इसको मिठ्टी को और खाथ को बराबर से मिला देंगे दोस्तों तो हम जोने जोने चाफने इस प्रकास के छोटे-छोटे पत्थर के तुकड़े रख देएंगे जिससे हमारे गंलों की मिठी बाहर न निकले और हमारे पौद का पानी ड्रेंड होता रहाए तो इस तरीके से हम इस होल को अच्छे से पत्फरों से कवर कर रहेंगे करä一點, पारी के अएले करे के लिए भ्टताम सुवियें धर्टिहाएँ ने कैसे अएले को जो त्य जोग आने को देने के लिए्ग पूग्डारी सेते जो जोते हैं, कि ओूब हला झादा है तो तिन वहा झादाँ धंग है तो सेक्जा जोतो च सामी एएले का जोते हैं, जोस्तोर हम इस path में अपने पौधे को सिप्ट किये दे रहे हैं और इसमें मिट्टी भरेडे रहे कर दोतों डेफवान के पौधे को जाड़ा धूफ नहीं पसंद होती हैगर गर्मी का पाधा होने की बावजूद भी इसे दाड़ा दूप नहीं पसंद होती है इसे नॉर्मल मौसम पसंद होता है इसको हम हमेशा इंडोर रखते हैं इंडोर का मतलब यह नहीं दोस्तों कि बंद कमरे में ले जाके इसे आप रख दो तो यह पौधा नहीं चलेगा क्योंकि कोई भी पौ दोस्तों कि अच्छे सही लुख हो अगर आप आउंडोर भी रख रहे हैं अगर आप रखना चालते हैं आउपगों तो आप रख सकते हैं दोपहर की धूप नहीं मिल पड़ी यह नहीं अगर तो फेर के धूद्ध पड़ेगी तो उपर के पत्ते जो है वो जलने लगते है जलके शड़के टूटके पौदा हमारा खराब होने लगता है दीरे दीरे हमारा पौदा मर जाता है तो दोस्तों इसको हम नॉर्मान उसम में रखते हैं जहां हमारे हां अच्छी सल्लाइट मिलती हो दोस्तों हमने इसको इसमें लगा दिया है अच्छे से मिट्टी को फिल कर दिया हम ज्यादा से मिट्टी को नहीं दवाएंगे ज्यादा मिट्टी दवाने से हमारे पौदे की जड़े तूट जाएंगी और हमारा पौदा घराब ही हो सकता है दोस्तों हम इसको अच्छे से मिट्टी भर देंगे ईक हम पॉध्टा को लगाते समय मिट्टी का भिसे अध्यान रखें मिट्टी बहुत जदlesie नहीं हो निकीर चिकनी मिट्टी होने से पानि रुक你 से आपको पता है कि पेर्ड खराब हो जाता यह parts करने लगता है यह पूर्शन गलता है तो मानुll उप्र का पौदा खराब हो जाता है हमारा पौदा इसी पौर्शन से टिका होता हैै इस पौर्शन के बाहुत है इसको हम पानी से भर देंगे पहले दिन और फिर इसको हम अपनी बालकली में सिप्ट कर देंगे ऐसी जगा रखेंगे जहां इस पर सीधी सनलाइट ना पड़ती हो ओके दोस्तों बाए अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें सस्क्राइब करें अपने दोस्तों के साथ सेर करें